Good morning class exercise 9.1 की रिवीजन दे रही हूँ। Write next four equivalent fraction आपको नेक्स्ट फोर इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बताने हैं। पहला है वन बाई टू दूसरा है टू बाई फोर तीसरा है थ्री बाई सिक्स देखिए, ऊपर जो है वन का टेबल चल रहा है, नीचे टू का टेबल चल रहा है। वन टू ज़ा टू वन थ्री ज़ा थ्री टू वन ज़ा टू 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 ज़ा फोर टू थ्री ज़ा सिक्स तो यहाँ पर आ जाएगा टू फोर ज़ा एट टू फाइव ज़ा टेन टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व टू सेवन ज़ा फोर्टीन। इसी तरीके से one two three four five six seven. बीच में बाय का निशान ज़रूर लगाना है। ये आपको फिल इन the blanks दिया हुआ है, लेकिन आपको लगाना है। तो ये नेक्स्ट फोर इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बन गया। Four by eight, five by ten, one by twelve and seven by fourteen. Next है सेवन वन जा सेवन सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। ऐसे ही नीचे आ जाएगा, बाई का निशान लगा देते हैं यहाँ पर। और फिर एट वन जा एट एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। तो नंबर बन गया twenty eight by thirty two, thirty five by forty forty two by forty eight and forty nine by fifty six. Next question है fill in the blanks missing number को आपको भरना है। अब ये फोर बाय फाइव है, बीच में इक्वल का निशान है तो इसका मतलब ये वाला जो नंबर है वो इस नंबर के फ्रैक्शन के इक्वल होना चाहिए। अब देखिए इसको टेबल पढ़ेंगे पहले, फोर का टेबल पढ़ेंगे, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। अगर ऊपर फाइव से पढ़ा है तो हम नीचे भी फाइव से ही पढ़ेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो फोर बाय फाइव और ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव दोनों इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होंगे। ऐसे ही यहाँ पर अब देखिए ये एट बाई एटीन, नाइन से एटीन बढ़ा है तो नाइन के टेबल में पढ़ के देखते हैं, नाइन वन जा नाइन नाइन टू ज़ा एटीन। तो नीचे वाले नंबर को अगर टू से पढ़ने से एटीन आता है तो ऊपर वाले नंबर को भी टू से ही पढ़ेंगे। यहाँ वाला नंबर हमें पता करना है क्या होगा तो हम टू के टेबल में देखेंगे एट कब आता है। टू वन जा टू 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 ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। तो ये फोर जो है यहाँ पर आएगा। तो नंबर बन गया, मिसिंग नंबर हुआ फोर और फ्रैक्शन बन गया फोर बाय नाइन। नेक्स्ट है कंपेयर करना है। कंपेयर करना है कि दोनों नंबर में तुलना करनी है कि कौन सा नंबर बड़ा है या छोटा है। ये ग्रेटर का साइन है, अगर पहला नंबर बड़ा है और ये साइन जो है ये छोटा है, अगर पहला नंबर छोटा है तो, और ये साइन इक्वल है। अब थ्री बाय फोर और ये फोर बाय फाइव है, अब दोनों दिखने में अलग अलग लग रहे हैं तो हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब ऊपर से नीचे को, वी क्रॉस मल्टीप्लाई.
थ्री का टेबल को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री को फाइव से करेंगे और फोर को इस वाले फोर से करेंगे। बीच में बॉक्स बनाएंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और यहाँ पर आया फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो अब ये फिफ्टीन जो है सिक्सटीन से छोटा है तो यहाँ पर लेस देन का निशान आएगा, तो इसका मतलब है three by four less than है फोर बाई फाइव से। उसी तरीके से इस वाले क्वेश्चन को भी हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके करेंगे। We cross multiply one multiply seven और ये हो गया टू मल्टीप्लाई टू, तो वन सेवन ज़ा सेवन और टू टू ज़ा फोर। अब इन दोनों में ये नंबर बड़ा है तो यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन आएगा, तो इसका मतलब वन बाई टू ग्रेटर है टू बाई सेवन से। इसी तरीके से आप कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप उसको वी क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको आप कंपेयर कर सकते हैं। तो क्वेश्चन वन, टू और आपके बुक का क्वेश्चन नंबर फोर आपको इसी तरीके से करना है। Thank you.